नमस्कार साथियों, वो मेरे प्यारे पशुपालक भाइयों, मैं डॉक्टर Durgesh Katara और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर Grow Vet Man. साथियों, पशु से संबंधित जो भी बीमारी होती है, वन बाय वन एक एक करके साथियों वो सारी डिजीज मैं आपके सामने वीडियो के माध्यम से ला रहा हूं ताकि आप अच्छी तरीके से उसे समझ सकें और उस रोग के बारे में जान सकें। साथियों, इसका इलाज क्या होता है ये भी जान सकें और ये रोग कौन सा है ये भी जान सकें, साथ-साथ उसके लक्षण क्या निकल के आते हैं बॉडी में ये भी जान, जान सकें। लेकिन इससे पहले साथियों, यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। कुछ व्यक्तियों के कमेंट्स थे सर कि वीडियो को बड़ी ना करें। साथियों, वीडियो को बड़ी करने का मेरा कोई उद्देश्य नहीं है, लेकिन एक वीडियो के अंतर्गत जब तक पूरा रोग नहीं आएगा आप उस रोग के बारे में नहीं जान पाएंगे, ना ही उसके लक्षणों के बारे में, ना ही उस रोग के नाम के बारे में और ना ही साथियों उसके इलाज के बारे में। तो साथियों, ये जो स्क्रीन पर आपको buffalo दिखाई दे रही है, आज इस डिजीज़ के बारे में बात करते हैं और पशुपालक भाई से भी जानेंगे उसकी केस की हिस्ट्री के बारे में, ये कब से प्रॉब्लम है। लेकिन साथियों, ये क्लियर आपको दिखाई दे रहा है कि इस buffalo की जो आंख है, जी हाँ आई है, वो बाहर की तरफ निकल रही हैं और जबड़े के नीचे साथियों स्वेलिंग भी दिखाई देने लगी है। ये डिजीज कौन सा है, इसका हम इलाज क्या करें, आज इस चीज़ के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले साथियों इस buffalo की केस हिस्ट्री भी जानते हैं थोड़ा पशुपालक से। ये जो भैंस है आपकी, ये कब से परेशान है?
हाँ। ये परेशान तो बिल्कुल ना, रात खूब बढ़िया बांधी है हमने।
अब सुबह चारा खाया इसने?
हाँ, चारा खाया सवेरे।
चारा खाया है।
हाँ।
ये आंख वाली समस्या आपको कब दिखाई दी?
सवेरे।
नहीं नहीं, कल नहीं थी, मतलब आप आज सुबह कै बजे तकरीबन?
आज सवेरे मालूम पड़ी है। हाँ।
पाँच बजे मैं निकाली, पाँच बजे मैंने तो देखी ना कि कैसी है, कहाँ है, खूब बढ़िया निकाल के बांधे को।
अब अभी दिखाई दी है।
अब दिखाई दी है।
अच्छा, ये जो ठोड़ी पर इसके सूजन है जबड़े के नीचे, ये भी अभी दिखाई दी है?
हाँ, जो अब दिखाई दी है।
अच्छा अच्छा, पहले एक आंख निकली थी या डायरेक्टली दोनों निकली है?
अब हमने तो दो डायरेक्ट ही देखी है।
आपने डायरेक्ट दोनों ही देखी है।
हाँ।
ठीक है, वैसे चारा खा रही है, आंख निकल आई है और ये नीचे डाढ़ के नीचे खाल खाल लटक गई है और कोई समस्या नहीं है, हैं?
हाँ, चारों खा हाँ जी हाँ लटक गई है। हाँ। और कोई समस्या ना।
ठीक है, चलो हो जाएगी सही। ठीक है। देखा साथियों, मौसम है ये हल्का सर्दी का। जी हाँ साथियों, ये समय कौन सा है? ये समय है अक्टूबर का महीना, जिस तरीके से हल्की हल्की ठंड बढ़ने लगती है। साथियों, buffalo के अंदर ये जो प्रॉब्लम बनी है ये अचानक बनी है, पशुपालक का कहना कहना है, और ना ही इसके खाने पीने में कोई दिक्कत है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इसकी आंखें बिल्कुल इस तरीके से बाहर निकल आई हैं जिस तरीके से किसी भी चीज़ से इसको क्षति पहुंची हो या चोट पहुंची हो। लेकिन साथियों, ये बीमारी किस कारण से होती है और इसमें क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं, ये मैं आज आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले इसमें आंखें आपको बाहर निकाली हुई दिखाई देंगी और आंखों के बाहरी परत पर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग दिखाई देगी और साथ ही उसके जबड़े के नीचे सूजन हल्की हार्ड नहीं होगी, हल्की लूज होगी। जी हाँ साथियों, ये किस कारण से होता है? ये अचानक मौसम परिवर्तन हो उस कंडीशन से भी हो सकता है। पेट में, लीवर में कीड़े हों, डिवर्मिंग नहीं हुई हो पशु की, उस कारण से भी हो सकता है। कभी-कभी देखा गया है साथियों, पेट के कीड़ों की वजह से इसके अंदर एलर्जी भी हो जाती है और उसके कारण liver fluke कंडीशन में भी ये कंडीशनें दिखाई देती हैं। साथियों, किसी किसी केस में ये देखा गया है कि काफ़ी treatment करने के बाद आंखों का हल्का हल्का ऑपरेशन भी करना पड़ता है, क्योंकि साथियों आंखों की जो झिल्ली होती है उसमें कभी-कभी मवाद भी बन जाता है और हमारे एंटीबायोटिक उस जगह काम नहीं कर पाते। हंड्रेड में नाइन्टी नाइन परसेंट में नहीं, वन परसेंट केस में ऐसा हो सकता है कि वहाँ हमें ऑपरेशन करना पड़े। लेकिन साथियों, इसका हमने इलाज क्या किया? इलाज में साथियों सबसे पहले इसे डिवर्मिंग कराने की ज़रूरत होती है और डिवर्मिंग में साथियों आपने लिवामिसोल प्लस ऑक्सीक्लोजानाइड साल्ट का डिवर्मिंग कराई और इस डिवर्मिंग को साथियों सिर्फ एक ही बार देना है। इस buffalo का जो treatment होगा वो लगातार तीन दिन होगा।
आप डिवर्मिंग अगर यदि रिपीट करना चाहते हैं तो 15 डेज यानी 15 दिन बाद कर सकते हैं। इंजेक्शनों में साथियों आपने 50 एम एल जेंटामाइसिन लेना है और 5 एम एल आइसोफ्लूड लेना है और साथियों साथ में सेफ्ट्राइऑक्सोन 4 ग्राम आपको इंट्रामस्कुलर यूज करना है। साथ में साथियों 15 एम एल निमुसलाइड पैरासीटामोल ये इंजेक्शन साथियों पशु की गर्दन पर लगाना है। ये जो कंडीशन है साथियों आज दूसरे दिन की है। आप स्क्रीन पर इसे बेहतर तरीके से देख भी पा रहे हैं। जो डिवर्मिंग कराई और जो इंजेक्शन इसको लगाई गई साथियों, उसके दूसरे दिन इसको कितना रिलीफ था आप स्क्रीन पर इसको भी क्लियर रूप से देख पा रहे हैं। ये देखिए साथियों, आज इस buffalo को 50% से ज़्यादा रिलीफ है। तो आज इसको इंजेक्शन क्या-क्या दिए जाएंगे साथियों, सेफ्ट्राइऑक्सोन 4 ग्राम, निमुसलाइड पैरासीटामोल 15 एम एल और 15 M L gentamicin and 5 M L isofluid. ये चारों इंजेक्शन इसे अगेन रिपीट कर दिए जाएंगे साथियों। और इसे तीसरे दिन कितना रिलीफ होगा वो भी आपको स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। लेकिन साथियों थोड़ा इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जब आप इस पशु का इलाज कर रहे हों तो उस समय उसे थोड़ा ड्राई में भोजन दें, ज़्यादा लिक्विड में भोजन ना दें। इससे भी साथियों उसके रिजल्ट पर फर्क पड़ता है। यदि आप ड्राई में उसे भोजन देंगे तो उसका जो रिजल्ट है वो बहुत जल्दी क्लियर होके आएगा साथियों। और यदि आपने लिक्विड में भोजन दिया तो उसका जो रिजल्ट है वो थोड़ा लेट आता है। 2 या 3 दिन के भीतर ये बिल्कुल क्लियर हो जाता है रोग साथियों। इसमें ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है पहले दिन। सेकंड सिम्टम्स में साथियों इस पशु के अंदर टेम्परेचर नहीं होता है। अब जानते हैं तीसरे दिन इसको कितना रिलीफ मिला। ये देखिए साथियों, ये जो कंडीशन है buffalo की ये तीसरे दिन की है। केवल 15% इसको जो सिम्टम्स थे वो तीसरे दिन दिखाई दिए। जबड़े के नीचे जो स्वेलिंग थी साथियों वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। आंखों की जो स्वेलिंग थी वो भी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी जब हम तीसरे दिन पहुंचे। लेकिन हल्की सी आंख में साइड में, जैसा कि मैंने कहा था कि कभी-कभी मवाद बन जाता है, उस कंडीशन में वो अपने आप भी फूट जाता है। किसी-किसी केस में उसका ऑपरेशन भी करना पड़ता है, लेकिन इसका कुछ भी नहीं किया गया था और दूसरे दिन की तरह तीसरे दिन भी इसको treatment किया गया था। लेकिन साथियों जैसे ही हम चौथे दिन पशुपालक के घर पर पहुंचे तो उनकी buffalo के आंख बिल्कुल स्वस्थ थी। आज इस buffalo को बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं है। तो बस साथियों आपको treatment क्या करना है, शुरू में डिवर्मिंग लेके चलनी है और जैसा कि मैंने injection one by one condition से, डे बाय डे कंडीशन से जो बताए हैं, पहले दिन से तीसरे दिन तक बिल्कुल एक समान इंजेक्शन लगेंगे और ये buffalo बिल्कुल दोबारा से फिट हो जाएगी। और फिट होकर के साथियों दाने पर, अपने फीड पर और बैक होकर के दूध पर दोबारा से आएगी। साथियों मेरा कोई अन्य उद्देश्य नहीं है बड़ी वीडियो करने का, लेकिन पूरी वीडियो के अंतर्गत पूरी जानकारी हो जाती है, इसलिए धन्यवाद।